Hello दोस्तों, तो फिर से आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। तो आज हम इस वीडियो में burning feet के बारे में बात करने वाले हैं, जिसको हम पैरों में जो पैरों के तलवे होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा कुछ लोगों को जलन होने लगती है, तो उसको हम burning feet बोलते हैं। तो ये क्यों होता है, इसके पीछे क्या क्या कारण है, इसके बारे में इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर देना। तो सबसे पहले जानते हैं कि ये पैरों के जो तलवे होते हैं उसमें जलन होती ही क्यों है। तो जब भी हमारी कोई नर्व्स होती है वो कमज़ोर पड़ती है, डैमेज होती है, तो उस वजह से हमें झनझनाहट सी महसूस होती है, नमनेस महसूस होती है। और जब पैरों के तलवे में अगर जो नसें होती है वो कमज़ोर पड़ती है या उसमें कुछ डैमेज हो गया है तो फिर burning feet होता है, पैरों के तलवे में जलन होती है। तो आइए जानते हैं कि इसके कारण क्या क्या है। तो सबसे पहला कारण है विटामिन्स की डेफिशिएंसी, विटामिन्स की कमी। अगर विटामिन B12 की कमी है तो भी आपको पैरों के तलवे में जलन हो सकती है। या तो फिर किसी को एनीमिया है, किसी को खून की कमी है, फोलिक एसिड या आयरन की कमी है तो भी पैरों के तलवे में जलन हो सकती है। इसके अलावा जो लोग अल्कोहल बहुत ज़्यादा कंज्यूम करते हैं उन लोगों को के भी पैरों के तलवे में बहुत ज़्यादा जलन हो सकती है। जो कुछ लोगों को एथलेट्स फुट होता है उन लोगों को पैरों के तलवे में जलन होती है। तो एथलेट्स फुट क्या होता है? तो एथलेट्स फुट एक तरह का फंगल इन्फेक्शन होता है जिसमें बहुत ज़्यादा खुजली होती है और उस वजह से पैरों में बहुत ज़्यादा जलन होने लगती है। इसके अलावा चारकोट मेरी टूथ डिजीज़ होता है, उसमें भी पैरों के तलवे में जलन होती है। तो ये चारकोट मेरी टूथ डिजीज़ क्या होता है? तो उसमें जो हमारी नर्व्स होती है वो इन्वॉल्व होती है, हमारी नर्व्स होती है वो डैमेज होने लगती है। तो उसको चारकोट जो पेरिफेरल नर्व्स होती है वो कॉमनली डैमेज होने लगती है, तो उसको चारकोट मेरी टूथ डिजीज़ बोलते हैं। इसके अलावा कीमोथेरापी किसी को चालू है, जो कैंसर के मरीज होते हैं उनको कीमोथेरापी ड्रग्स दी जाती है, जो दवाइयाँ दी जाती है वो बहुत ही हेवी डोज में दी जाती है, तो उसकी साइड इफ़ेक्ट्स की वजह से भी पैरों के तलवे में जलन हो सकती है, burning feet हो सकता है। इसके अलावा किसी को क्रोनिक किडनी डिजीज़ है, यानी कि अगर किडनी फेलियर से कोई पेशेंट परेशान है, किसी को हाइड्रोनेफ्रोसिस हो गया है, किडनी से जुड़ी बीमारियां हैं, तो उन लोगों को भी ये शिकायत रह सकती है पैरों के तलवे में जलन होने की। इसके अलावा जिन लोगों को डायबिटिक है उनको डायबिटिक न्यूरोपैथी होती है, तो उस वजह से पैरों के जो तलवे होते हैं उसमें जलन होने लगती है, क्योंकि डायबिटीज़ की वजह से जो पेशेंट की नसें होती है, जो नर्व्स होती है वो कमज़ोर होने लगती है और उस वजह से पैरों के तलवे में जलन होने लगती है। इसके अलावा HIV AIDS से ग्रसित कोई पेशेंट है तो उसको भी पैरों में तलवे होते हैं उनमें जलन हो सकती है। और हाइपोथायरॉयडिज्म के जो पेशेंट्स होते हैं उनको भी burning feet की समस्या रहती है। तो हाइपोथायरॉयडिज्म क्या होता है? तो हमारी जो थायराइड ग्लैंड होती है यहाँ पर गले में, वो कुछ हार्मोन्स सिक्रेट करती है, तो वो अगर कम सिक्रेट करती है, वो हार्मोन्स है वो कम बनने लगते हैं और कम उसका सिक्रेशन होता है, तो उस वजह से भी पैरों के तलवे में जलन हो सकती है। और किसी को टार्सल टनल सिंड्रोम है तो उसको भी burning feet की समस्या रहती है। उसमें क्या होता है तो हमारा जो एंकल जॉइंट होता है, हमारा जो पैर में एंकल जॉइंट होता है, वहाँ पर एक टार्सल टनल होती है, वहाँ से उसमें से कुछ नसें निकलती है जिसे टिबियल नर्व कहा जाता है। तो जो टिबियल नर्व है वो कंप्रेस होती है, तो उस वजह से भी ये दिक्कत हो सकती है, पैरों के तलवे में जलन हो सकती है, वहाँ पर दर्द हो सकता है, ये सारी दिक्कतें होने लगती है। इसके अलावा कुछ और डिजीज़ है जैसे कि सार्कोइडोसिस है, गुलियन बार सिंड्रोम है, तो उसमें भी पैरों के तलवे में जलन हो सकती है। जो नर्व से वो डैमेज हो चुकी होती है तो पैरों के तलवे में जलन होती है इस डिजीज़ में भी। तो अब बात करते हैं कि इसका इलाज क्या है। तो आप सबसे पहले तो घर पर क्या कर सकते हो, तो आपको गर्म पानी करना है और उसके अंदर थोड़ा सा बेकिंग सोडा और नमक डाल के अपने पैरों की सिकाई करनी है, तो उससे आपको टेम्पररी रिलीफ मिल सकता है। बाकी इसका ट्रीटमेंट उसके कोज के अकॉर्डिंग होता है। अगर आपके शरीर में खून की कमी है, एनीमिया है, तो आपको आयरन फोलिक एसिड की दवाई दी जाएगी। B12 की कमी है तो विटामिन B12 की दवाई आपको दी जाएगी। हाइपोथायरॉयडिज्म है तो आपको थायराइड की दवाइयाँ दी जाएगी। डायबिटिक न्यूरोपैथी है तो जो डायबिटीज़ की दवाइयाँ होती है वो दी जाएगी। तो आपका जो डिजीज़ है, आपका जो कोज है burning feet होने का, उसके अकॉर्डिंग डॉक्टर्स आपको ट्रीटमेंट देते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो में कुछ अच्छी और इन्फॉर्मेटिव जानकारी जानने को मिली होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक हेल्दी रहिए, फिट रहिए और मस्त रहिए।